कांग्रेस पार्टी का वडकरा का अभ्यर्थी प्रियपट्टा shafi parambil. आप सब लोग मेरे को वादा करना है, दो, दोनों हाथ उठा के, समझ में आ गया? You have to raise both the hand. सबसे ज्यादा लीड वडकरा में शाफी को मिलना चाहिए। सारे उठाओ हाथ, देखो, everyone should raise the hand. अभी समझ में आ गया, आप लोगों ने सबसे ज्यादा लीड जो कांग्रेस का अभ्यर्थी, UDF का अभ्यर्थी shafi parambil जी को, जो आप लोग ने वडकरा लोग इतना प्यार आप लोग ने आज दिखाया, आप सबको मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। Because of you people, grand success this rally today. इसलिए मैं ये इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट इलेक्शन है देश के लिए। इस देश को लोकतंत्र बचाना है, डेमोक्रेसी को बचाने के लिए we have to save this democracy. And हम लोग इस देश का संविधान को बचाने के लिए आप लोग शाफी को मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना के दिल्ली भेजना पड़ेगा। वडकरा का लोगों का आवाज, आप लोगों का समस्या लेके दिल्ली में पार्लियामेंट में वडकरा का आवाज उठाने का काम shafi parambil करेगा। आप सबसे मैं RahulGandhi जी से, खड़गे जी से, सारे केरला का वरिष्ठ नेता से मैं उन सबको धन्यवाद करता हूं। शाफी जैसा कैंडिडेट आपने वडकरा को दिया, या जनता मेरे को वादा किया है सबसे ज्यादा वोटों से जिताने के लिए। और आप सबको पता है PINARAYI VIJAYAN नरेंद्र मोदी का भाई है। PINARAYI VIJAYAN नरेंद्र मोदी का भाई है। नरेंद्र मोदी दिल्ली में पॉलिटिक्स करता है, तानाशाही करता है, वो केरला में PINARAYI VIJAYAN करता है। वो PINARAYI VIJAYAN को सबक सिखाना, 26, 26 तारीख को आप लोग ने सारे लोगों को लेके वोट डलवा के शाफी को सबसे ज्यादा वोटों से जिताने का काम आप लोग करना है। मैं आपको वादा करता हूं, जो वडकरा के लिए दिन भर रात मेहनत करेगा, आपका आवाज उठाने का काम आपके भाई बन के रहेगा। ये नेता नहीं रहेगा, ये आपका बेटा बन के काम करने का काम शाफी जी करेगा। आप लोगों को मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता हूं, आप सबको पता है Shafi ji NSUI president, youth Congress president, 3 बार विधायक होके पूरा देश में शाफी का एक ऐसे एक नेता है, ऑल इंडिया युवक कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी बन के भी काम किया, जो आप लोगों को, जो आप कितने समय बोले, आप लोगों के, के साथ मिलके ये केरला को आने वाले दिन में केरला का जनता के साथ सभी को लेके आपको ये साथ में काम करने का काम करेगा। बाय बाय बाय, ओके। मैं ज्यादा नहीं कहना चाहता हूं। ऐसे आप लोगों ने इस केरला को बचाना, केरला का युवा को बचाना, केरला का किसान को बचाना, केरला को महिला को बचाना, केरला का छोटे छोटे व्यापारी, गरीब, मजदूर, सभी वर्ग, सभी समाज को बचाना है तो केरला में कांग्रेस पार्टी को बीसों सीट बीसों जिताने का काम केरला का जनता और एक बार आशीर्वाद करने का काम करेगा। RahulGandhi जी इस देश का विजनरी लीडर, इस देश का संविधान को बचाने के लिए कोई एक व्यक्ति लगातार लड़ाई लड़ रहा है वो RahulGandhi जी है। इस देश का संविधान को बचाने के लिए कोई एक व्यक्ति लगातार जो लड़ाई लड़ रहा है वो RahulGandhi जी है। जो कांग्रेस पार्टी का जो मैनिफेस्टो है वो कांग्रेस पार्टी ने नहीं बनाया। RahulGandhi ने जो भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी टू कश्मीर, मणिपुर से मुंबई तक जो करोड़ों लोग RahulGandhi जी को मिले, युवा महिला सभी लोग मिलके उन लोग ने सलाह दिया, इस देश का 140 करोड़ लोगों का जो आवाज कांग्रेस पार्टी का मैनिफेस्टो है, उस मैनिफेस्टो में कोई भी युवा एक बार देखेगा वो कांग्रेस पार्टी को जिताने का काम करेगा। कांग्रेस पार्टी अधिकार में आते एक महीने के अंदर जो केंद्र में 30 लाख जो खाली है, जो रोजगार भरने का काम कांग्रेस पार्टी करेगा। ये काफी महिला लोग हैं जो महिला के खाते पे जो नारी न्याय, नारी न्याय में 1 लाख रुपए सीधा खाते में डालने का काम कांग्रेस पार्टी करेगा। जो युवा के लिए जो प्रत्येक जो 5000 करोड़ पैकेज जो स्टार्टअप के लिए युवा साथी के लिए मिलेगा। आशा जो आंगनवाड़ी में काम करते हैं, आशा वर्कर है और स्विगी जोमेटो में काम करते हैं, ऐसा लोगों के लिए विशेष पैकेज रखा गया है। जो पेपर लीक हो रहा है, पेपर लीक के लिए एक करारा कानून बनाया है और किसानों के लिए एमएसपी, एमएसपी देने का काम कांग्रेस पार्टी करेगा। तमाम श्रमिकों से लेके सब लोग के लिए जो मैनिफेस्टो है, एक बार आप भी देखिए और कांग्रेस पार्टी को सबसे ज्यादा वोटों से जिताने का काम आप लोग करें। आप लोग आए, या आप लोग ने अच्छे से स्वागत किया, सब कुछ किया। 2 दिन बचाए, आप लोग घर घर जाके बैठना पड़ेगा। आप लोग शाफी बन के वोट मांगना पड़ेगा। पूरा वडकरा में आप लोग लोगों के पास जाके, एक युवा फेस है, आपका भाई है, आपका बेटा है, वो शाफी के लिए वोट मांगने का काम आप लोग करें। और यहाँ मेरे को बुला के बात करने को, दो बात रखने को मौका दिया मेरे भाई शाफी और सारे वडकरा का जनता को मैं दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा। कब आऊंगा? शाफी को आप लोग ने ज्यादा वोटों से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बना के भेजेगा, तभी मैं यहां आएंगे, आपके साथ मिलके डांस करने का काम करेंगे। आपका भाई मैं कर्नाटक से आता हूं, वडकरा का कोई साथी हो, किसी को कोई समस्या हो, प्रॉब्लम हो, शाफी का भाई कर्नाटक में दिल्ली में मैं बैठा हूं। आपका काम, आपका आवाज सुनने के लिए मैं भी एक आदमी बैठा है। आप चिंता करने का जरूरत नहीं है। आप आके मेरे को बताना, भैया मैं शाफी जी का लोकसभा वडकरा से आया हूं, मेरा समस्या ये है, वो समस्या को मैं ईमानदारी से कोशिश करूंगा आप लोगों को मदद करने के लिए। और आप लोग ने दिल से प्यार से मेरे बात सुने, मेरे को बहुत अच्छा लगा। इसी बातों से मेरा बात को मैं विराम दे रहा हूं। जय हिंद, जय कांग्रेस पार्टी।